शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 6 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब 6 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे के रूप में मनाया गया। राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में 5 अप्रैल को मनाया गया। हर साल 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया गया। और दोस्तों 2022 इस साल में अपन ने फिफ्टी नाइन्थ एडिशन मनाया गया नेशनल मैरीटाइम डे का, राष्ट्रीय समुद्री दिवस का। और जिसकी 2022 की थीम क्या है दोस्तों नेशनल मैरीटाइम डे की, तो सस्टेनेबल शिपिंग बियॉन्ड कोविड नाइन्टीन, यह राष्ट्रीय समुद्री दिवस की थीम है दोस्तों 2022 की। और 5 अप्रैल 1964 में पहली बार इस दिवस को मनाया गया। इस दिवस वरुण नामक पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने भारतीय समुद्री क्षेत्र में अपना उत्कृष्ट योगदान दिया है। तो दोस्तों हाल ही में 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। और दोस्तों वर्ल्ड मैरीटाइम डे सितंबर के सितंबर के लास्ट गुरुवार को मनाते हैं दोस्तों। और 5 अप्रैल को ही अपन इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस के रूप में भी मनाया जाता है, यानी कि हर साल 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो दोस्तों हाल ही में 5 अप्रैल को अपन ने दो दिवस मनाए, नेशनल मैरीटाइम डे राष्ट्रीय समुद्री दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में United Nation Human Right Council ने डॉक्टर इयान फ्राई जी को क्लाइमेट एक्सपर्ट के रूप में नियुक्त किया गया। मानव अधिकार यानी कि ह्यूमन राइट्स और क्लाइमेट चेंज के लिए दुनिया का पहला स्वतंत्र एक्सपर्ट के रूप में डॉक्टर इयान फ्राई जी को नियुक्त किया गया। 3 साल के लिए United Nation Human Right Council ने डॉक्टर इयान फ्राई जी को क्लाइमेट एक्सपर्ट के रूप में नियुक्त किया गया। डॉक्टर इयान फ्राई जी के पास तुवालू और ऑस्ट्रेलिया इन दोनों देशों की नागरिकता है। और दोस्तों अभी हाल ही में जेंस स्टोल्टनबर्ग जी को नाटो के महासचिव के रूप में बनाया गया था। इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था। और अभी हाल ही में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल बनने वाले पहले अफ्रीकी गिलबर्ट होंगबो जी बन गए थे। और दोस्तों हाल ही में मारुति सुजुकी के M D C E O Hisashi Takeuchi ji बन गए थे। तो दोस्तों हाल ही में United Nation Human Right Council ने डॉक्टर इयान फ्राई जी को क्लाइमेट एक्सपर्ट के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों बात अभी United Nation Human Right Council की है, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में United Nation Human Right Council ने डॉक्टर इयान फ्राई जी को क्लाइमेट एक्सपर्ट के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु राज्य ने इमरजेंसी के दौरान जनता के लिए कावल उथवी ऐप को लॉन्च किया। तो दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन जी ने राज्य में इमरजेंसी के दौरान जनता के लिए कावल उथवी एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। इस कावल उथवी एप्लीकेशन में 60 फीचर्स है जो किसी भी इमरजेंसी स्थिति के दौरान पुलिस सहायता लेने में मदद करेगी। इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल पुलिस कंट्रोल रूम को इमरजेंसी अलर्ट भेजने के लिए किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों, ताकि किसी भी इमरजेंसी के दौरान तुरंत मदद पहुंचा जा सके दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन जी ने इमरजेंसी के दौरान जनता के लिए कावल उथवी एप्लीकेशन को लॉन्च किया है दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में एम के स्टालिन की बायोग्राफी भी आई थी जिसका नाम है उंगलील ओरुवन दोस्तों। तो दोस्तों, बात अभी तमिलनाडु की है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। यहाँ पे ही चमड़ा अनुसंधान केंद्र का हेडक्वार्टर है। यहाँ के सी एम एम के स्टालिन है। यहाँ के गवर्नर आर एन रवि जी है दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में मक्कलई थेड़ी मारुथम यह मेडिसिनल सेवा उपलब्ध कराने के लिए योजना शुरू की गई थी। सी एस आर फंड से प्राइवेट हॉस्पिटल्स में वैक्सीनेशन शुरू करवाई गई थी। और दोस्तों, हाल ही में फर्स्ट संगीत संग्रहालय भी चेन्नई में खोला जाएगा। कृषि के लिए अलग बजट बनाने वाला दूसरा राज्य बना था दोस्तों तमिलनाडु। और दोस्तों, Kudankulam nuclear power plant Russia की मदद से बनाया गया था। और भारत का पहला कैटल पार्क तमिलनाडु के सेलम में बनाया गया था। एम अमेज़ॉन का फर्स्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट चेन्नई में स्थापित किया गया था। और दोस्तों, तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला मयिलादुथुरई बना था। और दोस्तों, हाल ही में नान मुदलवन यह योजना भी शुरू की गई थी। National food security museum Tanjore में शुरू किया गया था। National dugong conservation centre Palk खाड़ी में शुरू किया गया था। स्ट्रीट एनिमल्स के लिए एम्बुलेंस सेवा भी तमिलनाडु राज्य ने शुरू की गई थी दोस्तों। और दोस्तों, यहाँ पे Indira Gandhi Annamalai gulf of Mannar marine national park है दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने किसी भी इमरजेंसी के दौरान जनता के लिए कावल उथवी एप्लीकेशन को लॉन्च किया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान को शुरू किया। योगी आदित्यनाथ जी ने श्रा उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान को शुरू किया। तो दोस्तों, राज्य के प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल में 100% नामांकन सुनिश्चित करने के लिए 4 अप्रैल को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान को शुरू किया। उत्तर प्रदेश राज्य के श्रावस्ती जिले का लिटरेसी दर सबसे कम है। सीएम ने एक कार्यकर्ताओं की टीम बनाई है। यह टीम घर घर जाकर शिक्षा से वंचित रह गए बच्चों का पुनः एडमिशन किया गया, किया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान को शुरू किया। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में दिल्ली सरकार ने गवर्नमेंट स्कूल में हॉबी हब स्थापित करने की घोषणा की। तो दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट्स को हॉबी को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली सरकार ने गवर्नमेंट स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की घोषणा की। इस हॉबी हब्स के तहत बच्चों के हॉबी को विशेष महत्व देते हुए पढ़ाई के साथ साथ अपने हॉबीज़ डेवलप कर पाएंगे दोस्तों स्टूडेंट्स। तो दोस्तों, हॉबीज़ यानी कि dance, music, theatre, craft, sports, इस तरह के काफ़ी हॉबीज़ को डेवलप करने के लिए दिल्ली सरकार ने गवर्नमेंट स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की घोषणा की। अभी दिल्ली सरकार ने माई ईवी पोर्टल को लॉन्च किया गया था। इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक व्हीकल ऑटो के रजिस्ट्रेशन और परचेस के लिए। और दोस्तों, हाल ही में पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 का आयोजन दिल्ली में किया गया था। दिल्ली में बनेगा भारत का पहला e waste eco park. Delhi police ने उन्नति नामक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था। और भारतीय रेलवे किशनगंज दिल्ली में भारत की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगी। स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस जारी करने वाली भारत की पहली पुलिस दिल्ली बनी थी। तो दोस्तों, हाल ही में दिल्ली सरकार ने गवर्नमेंट स्कूलों में हॉबी हब्स को स्थापित करने की घोषणा की है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में विदेश सचिव के रूप में विनय मोहन क्वात्रा जी को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के विदेश सचिव यानी कि फॉरेन सेक्रेटरी के रूप में विनय मोहन क्वात्रा जी को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, नेपाल में भारत के राजदूत विनय मोहन क्वात्रा जी है, उनको ही अभी विदेश सचिव फॉरेन सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया। और दोस्तों, इन्होंने हर्षवर्धन श्रृंगला जी का जगह ली विदेश सचिव के रूप में। तो दोस्तों, हाल ही में विदेश सचिव फॉरेन सेक्रेटरी के रूप में विनय मोहन क्वात्रा जी को नियुक्त किया गया। और दोस्तों, हाल ही में विश्वास पटेल जी को पेमेंट्स काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। डॉक्टर एस राजू जी को जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल बन गए थे। हेमंत सिन्हा जी को एसोचैम के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। सुब्रमण्यम जयशंकर जी अपने फॉरेन मिनिस्टर है, विदेश मंत्री है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में विदेश सचिव के रूप में विनय मोहन क्वात्रा जी को नियुक्त किया गया, जो कि नेपाल में भारत के राजदूत है। नेक्स्ट पे चलते हैं। हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के प्रमुख एंटोनियो गुटेरस जी ने अरुणाभा घोष जी को नेट जीरो एमिशन कमिटमेंट्स पर हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप में शामिल किया। तो दोस्तों, high level expert group on net zero emission commitments में अरुणाभा घोष जी को शामिल किया गया। तो गैर राज्य संस्थाओं की नेट जीरो एमिशन कमिटमेंट्स पर हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप होता है, इस पे उसमें अभी अरुणाभा घोष जी को नियुक्त नियुक्त किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के प्रमुख एंटोनियो गुटो गुटेरस जी ने अरुणाभा घोष जी को नेट जीरो एमिशन कमिटमेंट्स पर हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप में शामिल किया दोस्तों। और दोस्तों, अभी नेट जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य निर्धारित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर मुंबई बन गया और 2050 तक नेट जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य निर्धारित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर मुंबई बना और दो यानी कि 2047 तक भारत एनर्जी इंडिपेंडेंट हो जाएगा। 2070 तक Bharat net zero carbon emission वाला देश बन जाएगा। और दोस्तों, हाल ही में देवाशीष मिश्रा जी को इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट इंस्टीट्यूट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। देवाशीष पांडा जी को इरडाई के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। टी राजा कुमार जी को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के प्रमुख एंटोनियो गुटेरस जी ने अरुणाभा घोष जी को नेट जीरो एमिशन कमिटमेंट्स पर हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप में शामिल किया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में टाटा ग्रुप टाटा न्यू नाम से सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च करेगा। तो सात अप्रैल 2022 को टाटा न्यू नाम से टाटा ग्रुप एक सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया, लॉन्च करेगा। तो टाटा न्यू यह एप्लीकेशन का उद्देश्य क्या है? तो डिजिटल डिवीजन का विस्तार करने के लिए टाटा ग्रुप अभी टाटा न्यू नामक सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च किया करेगा दोस्तों। और दोस्तों फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, जियो मार्ट के साथ कम्पीट करने के लिए टाटा ग्रुप ने यह टाटा नियो नामक सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च किया दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में रतन टाटा जी को असम वैभव का सम्मान मिला था। 2022-23 के टाइटल स्पॉन्सर आईपीएल के टाटा है और टाटा सन्स के अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन जी को एयर इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। सी ओ सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर करने के लिए टाटा स्टील ने प्लांट भी स्थापित किया गया था। भारत का पहला टाटा स्टील के उपाध्यक्ष के रूप में टीवी नरेंद्रन जी को नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों हाल ही में टाटा ग्रुप टाटा न्यू नामक सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च करेगा सात अप्रैल को। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य ने तेरह नए जिलों का निर्माण किया। अभी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी ने यह घोषणा की कि अभी आंध्र प्रदेश राज्य में तेरह नए जिलों की स्थापना की जाएगी। इसी तरह से अभी आंध्र प्रदेश में टोटल छब्बीस जिले हो गए दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य ने तेरह नए जिलों का निर्माण किया है। दोस्तों बात अभी आंध्र प्रदेश की है, जिसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल अमरावती है, जिसकी जुडिशियल कैपिटल कुरुनल है, जिसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल विशाखापट्टनम है दोस्तों। और विशाखापट्टनम में ही हेडक्वार्टर है नेशनल स्टील निगम का। और दोस्तों यहाँ के सीएम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, इनको ही स्कॉच सीएम का पुरस्कार मिला था। गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन, जिनको कलिंग रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। और दोस्तों भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। यहाँ पे ही दिशा पुलिस स्टेशन शुरू किया गया था। एक्वा मेगा फूड पार्क की घोषणा की थी। यहाँ पे ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म को शुरू किया गया था। भारत की पहली फ्रूट ट्रेन यह आंध्र प्रदेश से ही शुरू की गई थी। और दोस्तों यहाँ पे स्वच्छ कार्यक्रम, सैनिटरी नैपकिन प्रदान करने के लिए सॉल्ट कार्यक्रम शुरू किया था। पशु एम्बुलेंस नेटवर्क स्थापित किया गया था। और आंध्र प्रदेश के नेल्लोर के अनंतपुरम जिले को पीएम किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया था दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य ने तेरह नए जिलों का निर्माण करने की घोषणा की है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में 2022 तक संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का बैंक एचडीएफसी बैंक बना। तो एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी लिमिटेड ने आपस में मर्ज होने की हाल ही में घोषणा की। तो दोस्तों इसी तरह से एचडीएफसी का मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी 8.35 ट्रिलियन रुपीस का हो गया है। इसी के तरह इसी के साथ 2022 तक संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा private sector bank HDFC bank बना है दोस्तों। और दोस्तों अभी एचडीएफसी लिमिटेड भारत की सबसे बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है दोस्तों। और दोस्तों अभी अतुल कुमार गोयल जी पंजाब नेशनल बैंक के एमडी सीईओ के रूप में जो नियुक्त किए गए थे। एक्सिस बैंक यह point point of sale machine स्थापित करने वाला देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बना था। और दोस्तों हाल ही में फेडरल बैंक ने महिला मित्र प्लस योजना को शुरू किया था। तो दोस्तों हाल ही में 2022 तक संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा private sector bank HDFC bank बना। एचडीएफसी बैंक की बात है, जिसकी स्थापना 1994 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, जिसके करंटली अध्यक्ष शशिधर जगदीशन है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में 2022 तक संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा private sector bank HDFC bank बना। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। तो पुलित्जर पुरस्कार विजेता रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। तो दोस्तों अमेरिकी कवि रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। उन्होंने पुलित्जर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था दोस्तों इनको। तो बयानवे नाइन्टी टू वर्ष की उम्र में रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। उनको 1970 में अनटाइटल्ड सब्जेक्ट्स के लिए पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और दोस्तों हाल ही में मैंने आपको बताया था कि दो टाइप के अवार्ड होते हैं, पुलित्जर और प्रित्जकर। तो पुलित्जर पुरस्कार यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और दोस्तों प्रित्जकर पुरस्कार यह आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। आर्किटेक्चर का नोबल भी कहा जाता है। इसी तरह से पुलित्जर पुरस्कार को जर्नलिस्ट यानी कि पत्रकारिता के क्षेत्र का नोबल भी माना जाता है। और 2021 में मेघा राजगोपालन जी को, जो कि एक भारतीय है, उनको पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इंटरनेशनल न्यूज़ नेटवर्क के कैटेगरी में। तो दोस्तों हाल ही में रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। वह पुलित्जर पुरस्कार विजेता अमेरिकी कवि बयानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ। नेक्स्ट पे चलते हैं। हाल ही में फिक्की ने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। तो फिक्की यानी कि federation of Indian chambers of commerce and industries में ने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है दोस्तों। तो दोस्तों बात अभी फिक्की की है, federation of Indian chamber of commerce and industries, जिसकी स्थापना 1927 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, जिसके करंटली प्रेसिडेंट अध्यक्ष संजीव मेहता जी है। तो दोस्तों हाल ही में फिक्की ने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। तो दोस्तों यह थे छः अप्रैल छः अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हाल ही में पाँच अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया गया। पाँच अप्रैल को ही इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस के रूप में मनाया गया। हाल ही में United Nation human right council ने डॉक्टर इयान फ्राई जी को क्लाइमेट एक्सपर्ट के रूप में नियुक्त किया गया। हाल ही में तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री ने एम के स्टालिन जी ने इमरजेंसी के दौरान जनता के लिए कावल उथवी एप्लीकेशन को लॉन्च किया। हाल ही में उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान को शुरू किया। हाल ही में दिल्ली सरकार ने गवर्नमेंट स्कूल में हॉबी हब स्थापित करने की घोषणा की। हाल ही में विदेश सचिव फॉरेन सेक्रेटरी के रूप में विनय मोहन क्वात्रा जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में यूनाइटेड नेशन के प्रमुख एंटोनियो गुटेरस जी ने अरुणाभा घोष जी को नेट जीरो इमिशन कमिटमेंट्स पर हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप में शामिल किया। दोस्तों अरुणाभा घोष जी को हाल ही में टाटा ग्रुप टाटा न्यू नामक सुपर एप्लीकेशन को लॉन्च करेगा। हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य ने तेरह नए जिलों का निर्माण किया है। हाल ही में 2022 तक संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का बैंक एचडीएफसी बैंक बना। हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार विजेता रिचर्ड हावर्ड जी का निधन हुआ। हाल ही में फिक्की ने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। तो दोस्तों यह थे 6 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद।
ऐसे day to day current affair, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए। दोस्तों, link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।